नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हारदिक्स वाकत है सुबे चाई की जगहें ये पीलो, आपके सरीर की 300 बिमारियां होंगी दूर वात पितोर कफ से जुड़या दोस दूर हो जाएगा और दोस्तों हमारे सरीर में जो भी बिमारी होती है उन सब का जो मुखे कान होता है वात पितोर कफ होता है और यदि आपका वात पितोर कफ बैलेंस में बना रहेगा तो दोस्तों आपका पूरा सरीर बिलकोल निरोगी बना रहेगा दोस्तो इस नुस्खे को लेने के तीसरे दिन से ही आपको इसका असर दिखाई देगा यानि तीन दिन आपने नुस्खा लिया और तीन दिन के बाद से ही इस नुस्खे का आपको असर दिखना अपने सरीर में सुरू हो जाएगा आपके सरीर का खून पतला होगा और ये खून को साफ करने का काम भी करेगी और यदि आपके सरीर का खून पतला होगा और खून साफ होगा तो इससे आपके चहरी पर भी नया गलो आएगा आपका चहरा भी खिल जाएगा क्योंकि दोश्टो हमारे चहरे पर जो कील मुहासे फुंसियां होती है इन सब का जो मुखे कान होता है वो होता है खून की SD और ये नुस्खा खून की गंदगी को साफ करेगा जिससे कि आपके चहरे पर नया गलो आएगा यदि आपको डायबटीज की समस्या है तो ये सुगर की बिमारी को कंट्रोल करने में आपकी मदद करेगा लेकिन आपने इस नुस्खे के साथ में जो आप दवा ले रहे हैं उसको आपने सुरू रखना है और धीरे धीरे उसको घटाते जाना है इस नुस्खे को लेने से बैड कलोस्टोल को कम और अच्छे कलोस्टोल को अरिक और वो भी सुनतलित मातरा में तो आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए और जब आपका कलोस्टोल सही होगा तब आपको हार्ट बलोकिस, हार्ट अटेक और दिल की विमारियों का भी सामना नहीं करना आपके ब्लड प्रैसर को सही करने का काम करेगा। दोस्तो इस नुस्खे को लेने से आपका पाचन मजबूत होगा और आप पेट के रोगों से बच रहेंगे। कबज गैस और एस्टिटी ये ठीक रहेगी। दोस्ते इन इसका खून की एस्टिटी के साथ पेट की एस्टिट आपने जोडों को हड़ियों को मजबूत बनाना चाहते हैं तब भी ये नुस्खा आपके लिए बहुत आदिक कारगर है। दोस्तो यह आपके घुटनों में दर्द रहता है जोडों के दर्द की समस्या या आपको कमर में दर्द रहता है। आजकल बहुत सारी मेरी माताओ और बेहनों को क्या होती है कि कमर के दर्द की problem होते हैं वो थोड़ा सा काम करते ही ठक जाते हैं उनकी कमर में दर्द होता है तो दोस्तो उसका भी इससे बहतर इससे कारगर कोई इलाज हो नहीं सकता है यह आश्थमा की समस्या को दूर करेगा आपके urine infection का इलाज करेगा यूर उतादी कारगर है और दोस्तो इस नुस्खे को बनाने में भी आपको महज 5 मिट लगेंगे अब बताते हैं कि आपने इस नुस्खे को बनाना कैसे है उससे पहले आपको बता दूँ कि आपने इसका सेवन करना कैसे है दोस्तो आपने सुबिक चाई नहीं लेनी है चाई की गहां आपने चाय के स्थान पर इस नुस्खे का सीवन करना है और आपको ये चमतकारी जैल्ट दिखाए देगा इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको महज चार चीजों की आप सकता है और ये चारों ही समगरी आपको अपने घर पर ही मिल जाएंगी इस नुस्खे को बनाने के लिए जो पहली समगरी चाहिए वह चाहिए दोस्तो लसुन दोस्तो लसुन दिल की बीमारियों का एक कारगर इलाज है चाहे आपको अपने खून को सही करना हो जोडों के दर्द का इलाज करना हो या दिल की बीमारियों का कारगर इलाज करना हो Diabetes को कंटोल में रखना हो तो इन सब बीमारियों में लसुन एक कारगर दवा है लसुन को आप घर का Ayurvedic डोक्टर भी बोल सकते हैं जो आपके स्रीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाता है दोस्तों आपने क्या करना है सबसे पहले एक गिलास पानी लेना है इसके साथ में दोस्तों आपने दो से तीन कली लसुन के लेकर उनको छील कर उनको कूट लेना है और कूट कर उनको आपने पांच मिन्ट के लिए ऐसे ही रख देना है और पांच मिन्ट रखने के बाद ही आ अब आपने क्या करना है अब आपने उन दो से तीन कली जो आपने कोट थी उनको आपने इस पानी में मिला दिना है जैसे कि ये मैंने अच्छी तरह से मिला दिया आपने भी दोस्तो ऐसे ही मिला दिना है अब दोस्तो दूसरी आपने इसके लिए जो सामगरी लेनी है वह लेन पारियों से बचाती हैं, दोस्तों आपने इस नुस्खे को बनाने के लिए लेना है एक चोथाई चमच हल्दी का, आपने वो लेकर इसमें इसको मिला देना है, अच्छी तरह से मिक्स कर देना है, जैसे कि ये मैं कर रहा हूं, अब बात आती है अगली सामगरी की, दोस्तों डालचिनी, मसालों की रानी, आपने इसकी भी एक चुटकिस में मिला देनी है, और इसको अच्छी त्रहें से खोलेना है, और इसका सेवना आपने सुबह खाले बेट करना है, और इन लसन के जो दाने हैं ना, आपने कूटे थे, इनको भी आपने चबा चबा कर खालेने हैं दोस्तो ऐसा आप तीन दिन तक कीजी और चोथे दिन से आपको इसका रिजल्ट दिख जाएगा आपके स्रीर की तीन सो बिमारियां दूर होंगी वात, पित और कप से जुड़े दो से दूर हो जाएंगे वात, पित, कप, गैस और खून से जुड़ी दिमारियों का ये एक कारगर इलाज है तो दोस्तो देर किस बात की है आप भी इस नुस्खे का सेवन आज से ही सुरू करतीजी लेकिन यदि आपको वविशे में कोई सरजरी वगरा करानी है तब आपने इस नुस्खे का सेवन नहीं करने है क्योंकि इस नुस्खे को लेने से आपका खून पतला हो जाएगा तो दोस्तो देर किस बात की है आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाईए और अपने सरीर की बीमारियों का घर पर ही इलाज करतीजी दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी और इसके साथ हमें जो बैल का इकोन है उसको भी दबा दीजी ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वडियो की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों